दोस्तों, पढ़ने में मन ना लगना, घंटों पढ़ाई करना कि जो हमने पढ़ा था वो याद ना होना, किसी एक टॉपिक पर फोकस ना कर पाना, आज ये प्रॉब्लम एक यूनिवर्सल प्रॉब्लम बन चुकी है। मतलब ना सिर्फ भारत, पूरे वर्ल्ड में ऐसे बहुत से लोग हैं जो इस बात से परेशान हैं कि उनका मन पढ़ने में क्यों नहीं लगता है। कई बार वो घंटों पढ़ते हैं लेकिन उनको कुछ याद नहीं होता है। तो आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आपका दोस्त Dr.Abhishek आपके इसी सवाल का आपको आंसर दूंगा और कैसे आप जो है अपने आप को बेटर कर सकते हैं इस पे भी हम बात करेंगे। देखिए, कोई भी बच्चा जो नीट की प्रिपरेशन करता है या किसी अदर एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करता है, वो बोर्ड में है या फिर मतलब कुछ यूँ समझिए कि पढ़ने वाला हर एक व्यक्ति जो किसी कंपटीशन की प्रिपरेशन कर रहा है, जो कि जॉब चाहता है, सरकारी नौकरी चाहता है, सभी इस प्रॉब्लम को जो है फेस कर रहे हैं। अब पढ़ने में मन क्यों नहीं लगता है, सबसे पहले इस पे हम बात करेंगे। देखिए, बहुत सारे पहलू हैं जो कि आपको डिस्ट्रैक्ट करते हैं, जिनसे आप अपने फ्यूचर पे फोकस नहीं कर पाते हैं या यूँ कहें आप स्टडी पे फोकस नहीं कर पाते हैं। पहली चीज़ तो ये कि कहीं ना कहीं आपके दिल में कुछ और भी चल रहा होता है। लाइक कई बार आप बिजनेस के बारे में सोचते हैं, कई बार कुछ आप मान लिया आप एक साइंस के बच्चे हैं, आप चाहते हैं कि आप बीए कर लें, उसके बाद आप यूपीएससी की प्रिपरेशन करें, लेकिन फैमिली जो है आपको बोलती है कि आप जो है आईआईटी के लिए जाओ, नीट के लिए जाओ, एक बहुत बड़ा कॉज है। दूसरी बार, कई बार जो है आप जो है किसी सब्जेक्ट में वीक होते हैं तो आप उसमें उसको पढ़ना ही नहीं चाहते हैं, ठीक है। तीसरी बात कि कोई आप किसी के साथ रिलेशनशिप में जाना चाहते हो, क्योंकि आज का जो समय है ये बहुत कॉमन है कि हर लड़का चाहता है कि उसकी कोई गर्लफ्रेंड हो या फिर हर लड़की चाहती है उसको कोई बॉयफ्रेंड हो, ठीक है। अब किसी एक को अपने स्टेटस दिखाने के लिए, स्टोरी दिखाने के लिए, या उसका आपने जो मैसेज किया उसने सीन किया नहीं किया, इसमें आप घंटों टाइम वेस्ट करते हैं, ये ठीक है। और फोर्थ चीज़ ये होता है कि आपका स्किल तो कुछ और है, आप फोटो बहुत अच्छी खींचते हो, लेकिन अब घर वाले बोल रहे हैं कि आपको आईएएस बनना है तो आप आईएएस की प्रिपरेशन करो। ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि सभी के साथ में हैं, तो अगर आप इनको दूर कर लें तो आप अच्छा कर सकते हैं। अब सबसे जो मतलब एक कॉमन प्रॉब्लम है कि आप डरते हो और उस डर में जो है आप अच्छा नहीं कर पाते हो। देखिए, आप मेरी बातों को सीरियसली लीजिएगा प्लीज़। अगर आपका मन किसी और फील्ड में है, लाइक आप स्पोर्ट्स में अच्छा कर सकते हो आपको लगता है, या फिर आपकी पेंटिंग अच्छी है, आपकी सिंगिंग स्किल अच्छी है, आप अच्छा डांस कर लेते हो, या फिर जो है आप जो है एक अच्छे फोटोग्राफर हो, तो मैं बोलूँगा कि आप अपनी फैमिली को समझाकर जिसमें आपका मन करे आप उसमें बेस्ट दो, उसमें ट्राई करो। देखिए, हर व्यक्ति आईएएस नहीं बन सकता है, हर व्यक्ति डॉक्टर नहीं बन सकता है। समाज को चलाने के लिए आईएएस की भी ज़रूरत है, डॉक्टर की भी ज़रूरत है, एक इंजीनियर की भी ज़रूरत है, एक फोटोग्राफर की भी ज़रूरत है। और हर एक फील्ड का अपना एक वाइड स्कोप है। आप सबको पता है नेहा कक्कड़ की हाइट क्या है, बहुत कम है, ठीक है, और आज कितना कमाती हैं आप सोच सकते हैं, ठीक है। अलग सर कभी वो आईआईटी या एमबीबीएस नहीं कर पाए, लेकिन आज वो हजारों बच्चों के आइडियल हैं, ठीक है। खान सर आईएएस ऑफिसर नहीं है, लेकिन उन्होंने हजारों बच्चों को सिलेक्शन दिलवाया है। तो आप अपने स्किल को जो है टारगेट करें और उसके अकॉर्डिंग चलें, पहली बात। अब अगर आप एक स्टूडेंट हैं, भाई बोर्ड तो देना कंपलसरी है, तो सबसे पहले जो आपका लक्ष्य है ना उसको छोटा करें। जब आप बहुत ज़्यादा सोचते हो, बहुत बड़ा सोचते हो, तो वहाँ पर आप गलती करते हो। देखिए, हर एक आदमी की जो ब्रेन की कैपेसिटी है वो अलग-अलग है। कोई चीज़ आप 10 मिनट में समझ जाते हो तो अगला बंदा 20 मिनट में समझता है। तो सबसे पहले आप अपने विश्वास रखो और अपने टारगेट को छोटे मतलब जो है उसमें कन्वर्ट करो। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। मेरे पास ये एक बुक है, ये नीट के बच्चों की बुक है, अभी मैं इसको देख रहा था। अगर बोलूँ मैं कि आपको ये पूरी बुक पढ़ना है तो आप क्या करोगे? पहले ही डर जाओगे, इतनी मोटी बुक है, 1500 पन्ने हैं, कैसे पढ़ेंगे, क्या होगा? तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। इसीलिए हम आपको अगर ये बोलें कि ये बुक ना पढ़कर आप इतनी मोटी बुक पढ़ लो, मतलब कुछ एक पेजेस की बुक, तो आप इस तरह पढ़ लेंगे, आराम से पढ़ लेंगे, एक हफ्ते का टाइम लगेगा, हम पढ़ लेंगे, 10-20 पन्ने हैं हम पढ़ लेंगे। तो इसीलिए आप अपने टारगेट को छोटा कर लोगे तो आपका जो ब्रेन है वो थोड़ा सा इंटरेस्ट के साथ पढ़ेगा, ठीक है। और जब आप मान लिया आपका इंटरेस्ट भी है कि आप नीट की प्रिपरेशन करो, आपने सिर्फ एक चैप्टर को टारगेट किया है तो आप आसानी से पढ़ लोगे, ठीक है। अब एक चैप्टर को पढ़ लिया आपने, तो ये सिर्फ एक चैप्टर से नहीं, आप टारगेट करिए डेली बेसिस पे कि आप सिर्फ एक टॉपिक को कवर करें, चैप्टर भी छोड़ दीजिए। जैसे बॉडी की जो स्मॉलेस्ट यूनिट है वो कोशिका है, सेल है। फिर सेल से क्या होता है, ग्रुप ऑफ सेल मिलकर टिश्यू बनाते हैं, टिश्यू से ऑर्गन बनता है। तो ऐसे ही स्टडी का सिंपल सा फंडा है। सबसे पहले आप एक, एक टॉपिक को कवर करो, फिर दो टॉपिक को कवर करो, फिर तीन टॉपिक को कवर करो, ठीक है। जब आप एक एक टॉपिक को कवर करते चलेंगे तो वो एक चैप्टर बन जाएगा, फिर एक एक चैप्टर इंक्लूड करेंगे तो पूरी बुक बन जाएगी। और ऐसे करके जब आप दो तीन बुक पढ़ लेंगे तो आपका जो एग्जाम है, चाहे वो यूपीएससी हो, चाहे वो नीट हो, चाहे वो जेई हो, हर एग्जाम में आप अच्छा स्कोर कर पाएंगे और आपका सिलेक्शन भी हो जाएगा। अब एक बात मेरी और समझ लीजिएगा, देखिए जो एक कॉमन प्रॉब्लम है रिलेशनशिप को लेकर, देखिए आपका जो बाबू या सोना जो भी आप सोच रहे हो, आप एक लड़की हैं लड़के हैं, वो आपको ना तो एक प्रिंस वाली फीलिंग दे पाएगा और ना ही वो आपको एक प्रिंसेस या आपको एक क्वीन वाली फीलिंग दे पाएगा। वो तभी संभव है जब आप सेलेक्ट हो जाओगे। आप आज किसी के लिए पर टाइम वेस्ट कर रहे हो, लेकिन एक समय ऐसा है कि जब उसको कोई आपसे बेटर मिल जाएगा ना तो आपको छोड़ देगा और फिर वही गाने जो अरिजीत सिंह वाले वही सुनोगे आप। तो वो दिन ना आए, आप उससे बेहतर जो है पहले ही ट्राई कर लो, सिलेक्शन हो जाएगा तो वो तो क्या उसके बाप आपके पास आएंगे कि बेटा मेरी बेटी शादी कर लो या बेटी मतलब मेरे भैया शादी कर लो। सब सफलता है तो दुनिया है, सफल नहीं हो तो फिर दुनिया में क्या आपका जो सगा भाई वो आपका नहीं होता है। प्लीज़ इस बात को ध्यान रखिएगा। तो इस छोटी सी वीडियो में मैंने आपको कुछ मेडिकेशन नहीं बताई है, सिर्फ आपको एक तरीका बताया है, इसको अप्लाई करें और अगर नहीं होता है तो मुझे बताएं, मैं आपको और कुछ अच्छी चीज़ें बताऊंगा जिनको फॉलो कर कर आप लाइफ में सक्सेस पा सकते हैं। तो इस छोटी सी वीडियो में इतना ही। आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद।